जगदीश प्रसाद दुबे जगदीश जी राहूल गांदी जी को सो दिन हो गए हैं विपक्ष के तोर पर नेता पर क्या बदलाव लग रहे हैं पहले से आपको हम सोच रहें कि कब जल्दी परधानमंत्री बने सीधा परधानमंत्री बदलाव क्या लगए यह सरकार बहुत जल्दी पल्टी आई पहले राहुल गांदी जी के साथ बड़े विवाद जुड़ते थे कभी टी-शेट को लेके कभी तक तक करके सोना निकल जाएगा या कुछ सब्सक्राइब नहीं है कि अब लागांदय की बोलने वाले कभी बोलने वाले ज्यादा है तो उसको ख़जार बात बनाके भूलते संद्दूरत भाद्धि वह इनकी इस दमैं पर इसकी सरकार रहती है उसी का सब होता है अग्याद देंकल की वह पहले उनका लोगों से जुड़ाव नहीं था अभी आपको उसमें लगए कुछ बढ़ाव अब देखो कोई पैदा होता है उसके बाद तुरंत नहीं बन जाता है वो नेतागीरी सीखते सीखते सब जाके कहीं नेता बनता है अब भलाई करेगा घूमें एगा सबसे मिले जुलेगा तो और अगे बढ़ेगा अंकल आपका रजेंदर जी सो दिन हो गए हैं राहल गांदी जी को विपक्ष के दोर पर नहीं तो क्या बदलाब लग रहे हैं आपको राहल गांदी पहले से कुछ बदले हैं शुरू तो ज्यादा मैचोर नहीं दिख रहे हैं कोई पुरानी बातों भी अटके हों आडानी अम्बानी और अपना भाईचारा लेकिन दिखाते नहीं भाईचारा यह पर सिर्फ बोलते ही रहते हैं पहले लोग कहते थे आम तोर पे बहुत ज्यादा मीडिया में भी चलता था कि उनके साथ रहते हैं लेकिन मुझे तो लगता कि सब यह एक डखोस लाहता है उनका वो सिर्फ पाने के लिए यह सब करते हैं वो लो आप लग रहे हैं अगली बार कभी जब भी मोका मिलेगा राहुल गांदी जी को एक बर प्रदार्मंत्री का मोका मिलना से हैं नहीं कम से क मैं तो उनको पसंद नहीं करता ना ही मैं चाहूंगो कि वो कभी इस देश के बरदानमंत्री बने क्या नाम है अंकल आपका राजिंद कुमार राजिंद्र जी राहुल गांदी जी को सो दिन हो गये हैं विपक्ष के तोर पे नेता पर क्या बदलाव लग लग रहे हैं उनक अब थाम गए है सत्ता पक्ष इसको हम मानते हैं और बोली और पहले कहा जाता था कि जुडाव नहीं है इतना राहुल गांदी जी का आम नहीं अब लग रहे है कि जुडाव है जी जी अब पब्लिक से भी जुडाव काफी हो गया और पहले बहुत विवाद भी जुड़ को लेके यहां उन्होंने कोई बयान देती है सब तो अलाग वाद है उसको तो फिल्ली उडाना होता है क्या लगते हैं लोग समझते हैं काई से रहे नहीं लोग को मजाएगा अब हम हाँ पाहल लिए यह पाहल लिए तो आपको लगता है कि कभी मोका मिलना से रालुदांद को प्रधानमंत्री बन रहे हैं लगता है क्या नाम है सर आपका मेरा नाम मनोज कुमार है मनोज जी विपक्ष के तोरफे नितवे स्राहुल गांदी जी को सो दिन हो लग रहा है पहले से कुछ बदलाव आया है काफी बदलाव लग रहा है जैसे वह विपक्ष में करते हैं और यह चीज्जे काफी यह लाती है कि एक पॉछ्ष के निता एक चीज़े करता है तो उसे क्वाले नहीं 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 लिया जाता है तो अभी उन्होंने जो और चीज़े होती है कि बाकी चीज़ों को ना बोलके अपने पॉइंट तो पॉइंट रहें और उसको संसद में पेश करेंगे तो उसे यह रहा है कि जो सरकार होती है वह भी उसके पर जवाब दे उन पर काम करें यह काफी चीज़ें लोगों से जुड़ाव की पहले बात की जाती थी कि राहुल गांदी जी का नही उनसे कनेक्ट होते हैं तो आपको लग रहा है कि राहुल गांदी जी मुद्दो की बात कर रहे हैं तो उनके आंसर मिलेंगे और सवाल होंगे तो उसके काम भी हो गया उनकी टी-शेट को लेके उनसे कहीं विवादों पर पहले बहुत जाड़ा चर्चा होती थी अभी आप विपक्स के नेता होते हैं तो आपको एक रिस्पॉंसिवल पर संकिया करता है पहले आप उस लेवल पर नहीं होते हो या उसको आपको पार लगांदी को प्रतान मंत्री अगर ऑगर ऐसी पोजटिवीटी रही उनकी सभी एसी तो काफी मिलब फेवर महीं है चीजी जो मतलब की जो कुछ होता था एक तरफा होता था अभी इस समय जो है विपक्ष में एक पॉजिशन पार्टी आने से काफी मजबूती आई है जो मतलब की जितने भी बाते होती थी उसका मतलब की बोल नहीं पाता था भी विपक्ष में मजबूती आने से और काफी हर एक मामले पर आगे चल रहे हैं और जो भी मतलब बक्तव दिया जा रहा है वो सही बोल रहे हैं मतलब होना चाहिए राहुल गांजी जी के लिए काफी कहा जाता है कि उनका जुड़ाव नहीं था पहले अब लोगों के साथ जुड़ाव नहीं होता था लेकिन जब से अपना इनोंने पाधियात रह करी और इतनी जन समय जो सब अटेंड कर रहे हैं और इससे जो पब्लिक उपर बहुत इसक सब्सक्राइड नहीं कर सकते बटी है कि अब यह कभी आगे तक प्रोग्रस करेंगे